सीरियल jhanak में आप देख ही पा रहे हैं कि विपाशा और सृष्टि हर एक फंक्शन में यहाँ पर jhanak को सुनाने का मौका नहीं छोड़ रही। अब jhanak की शादी की रस्में शुरू हो रही है और आज जहां आपने देखा होगा या देखेंगे रात को कि यहाँ पर आशीर्वाद की रस्म चलेगी, इसी बीच पढ़ाई को लेकर बातें हो जाएगी। अनिरुद्ध यहाँ पर होने वाले jhanak के पति शशांक से पूछेगा कि आप उसे फाइनल ईयर के एग्ज़ाम तो देने देंगे ना, लेकिन यहाँ पर शशांक मना कर देगा और ऐसे में विपाशा और सभी लोग यही बोले ले जाएंगे कि वैसे भी शादी के बाद इसे पढ़ाई का क्या ही ज़रूरत, इतने बड़े ख़ानदान में शादी हो रही है। लेकिन यहाँ तो आप सभी के अनिरुद्ध के यहाँ पर तेरे जो है तेवर बदल जाएंगे। वो शशांक को बहुत ज़्यादा वार्निंग देगा, ये सारी चीज़ें होने वाली है। तो वहीं जब वो अपने पति से आशीर्वाद लेगी तो हाथ जोड़ेगी, लेकिन यहाँ पर अनिरुद्ध को वो दंडवत प्रणाम करती हुई भी नजर आने वाली है। कुछ ऐसा ही देखने वाले हैं शो के आज के एपिसोड में। जी हाँ, शशांक के विचारों से आप सभी के अनिरुद्ध हैरान हैं कि एक आजकल का इंसान ऐसा कैसे हो सकता है। इतना ही नहीं बल्कि छोटोन भी अनिरुद्ध के लिए यहाँ पर जो है और jhanak के लिए स्टैंड लेंगे। अब अगली एपिसोड में हल्दी सेरेमनी होगी और इस हल्दी सेरेमनी में jhanak अनिरुद्ध एक दूसरे को देख रहे होंगे। तभी अनिरुद्ध की माँ तनुजा कहेंगी लड़के वालों की तरफ से हल्दी नहीं आएगी क्योंकि उनके यहाँ रस्म नहीं है, तो हम ही हल्दी लेकर आएंगे लगाने के लिए। लेकिन इसी बीच अनिरुद्ध को छोटन कहेगा कि तुझे दुख नहीं हो रहा। अनिरुद्ध कहेगा क्यों, शशांक उसके लिए बेहतर है, तुझे ऐसा लगता है क्या? ऐसे में अनिरुद्ध कहेगा हाँ हो सकता है। जी हाँ, अनिरुद्ध को एहसास छोटन दिलाना चाहते हैं। तो वहीं इधर आप सभी देखेंगे कि यहाँ अर्शी को अब सुनाने वाली हैं अपू दीदी कि तुम्हारे लिए तो लकी दिन है ना कि तुम्हारी मुसीबत तुमसे दूर जा रही है, जिससे jhanak हैरान होगी। तभी तनुजा की बातों को सुनकर लड़कियां ऊपर से हल्दी लेकर आएंगी, लेकिन यहाँ पर अपू दीदी कहेंगी मैं लगाऊंगी। इसी चक्कर में हल्दी अनिरुद्ध के ऊपर गिर जाएगी, जिसे देख सभी लोग शॉक्ड हो जाएंगे। अब हल्दी दोबारा पिसने में काफ़ी समय लग जाएगा और ऐसे में अनिरुद्ध के ऊपर लगी हल्दी ही jhanak के ऊपर लगेगी। वो कहते हैं ना, जिसकी जोड़ी जिसके साथ बनी है वो उसी के साथ रहता है, चाहे आप कितनी भी लाख कोशिश कर ले दूर करने।